बालो को तेजी से लंबा और घना करने का यह उपाए आपको कोई नहीं बताएगा तो हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे यूट्यूज चैनल नेच्टरल हेल्स सलूसन में एक बेहदी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ महिलाओं के नव्य प्रस्य सुंदरता उनके बालों से होती है इसलिए इन्हें स्वस्त और बहतर रखना आवस्यक होता है महिलाओं अपने छदिरस्त बालों का उपचार कर उन्हें जणने से रोक सकती हैं बालों को सुंदर बनाना सभी लोग चाहते हैं लेकिन पालर जाना सभी के लिए संभव नहीं है हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे ऐसान घरेल उपए बताएंगे जिनके उपयोग से आपके बाल काले घने लंबे हो जाएंगे तथा आप बाल जणने की समस्य से भी चुटकारा पा सकते हैं और यदि आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें पहला उपाय यह है कि बालों में तेल लगाने से बाल मजबूत होते हैं और बालों की लंबाई भी बढ़ती है लेकिन ज़्यादा तेल लगाने से नुकसान भी हो सकता है एक हमारे स्कैल्प से निच्रल तेल निकलते हैं ज़्यादा देर तक लगाने से इस कैल्प में फोड़े फुनसी और दाने की समस्य हो सकती है बालों में तेल नहाने के कुछ घंटे पहले और रात में लगा करके सुबह उठकर बाल धो ले दुसरा उपाय यह है कि सबसे पहले आप कैश्टर राल को गुर्गुना करें और उसमें नेबू का रस मिला करके अपने बालों की जड़ों में लगाते हुए हलकी मालिस करें नेबू का रस तेल की चिपचपाहट को कम करने में मदद करता है इसके बाद एक तौलियों को गुर्गुने पाने में भीगव करके उसे लगभग 20 मिनट के लिए अपने बालों को उससे ढख ले और फिर 10 मिनट बाद आप सेंपू कर लें दूसरा उपाय यह है कि सेब के सिर्के में अंड़ा पानी और एरवेरा जिल मिला ले और इस मिसर से अपने बालों को साफ करे आधा चम्मा सेब के सिर्के को आप एक गिलास पानी में मिला कर पी सकते हैं यह आपके बालों को बढ़ाने में मदद करेगा चोथा उपाय यह है कि बेर के पत्ते वा नीवू के छिलकों को पीस कर अपने बालों में लगाएं इससे आपके बालों की लंबाई बहुत तेजी से बढ़ेगी और आपके बाल काले घने लंबे हो जाएंगे तथा उनकी साइनिंग भी वापासा जाएगी पाच्वा उपाय यह है कि सब्ताह में कम से कम दो बार अपने बालों को धोएं बाल धोने के एक दिन पहले ही अपने बालों की अच्छी तरह से तेल की मसाज करें ऐसा रात को सोने से पहले करें ऐसा करने से बाल धोने पर वैसूखे और बेजान नहीं होते हैं और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद